Hello everyone, Parminder Singh here from Tech Desk Vlogs और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel पर। और आज की video का टॉपिक है how to find save wifi password in two simple ways. आज की video में आप देखेंगे दो आसान तरीके, सबसे आसान तरीके जिससे कि आप अपने wifi का password को चेक कर पाएंगे विंडोज़ कंप्यूटर पर, जिसे हम network security key भी कहते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस video को, और मैं रिकमेंड करूंगा आप इस video को एंड तक देखें। तो गाइस, सबसे पहला तरीका देखते हैं। आप इसके लिए आपको क्या करना है कि आपके टास्क बार पर लेफ्ट हैंड साइड पर स्टार्ट मेन्यू बटन पर आपको राइट क्लिक करना है, रन कमांड पर क्लिक करना है। रन विंडो ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन पर। इस पर आपको कमांड लिखना है ncpa.cpl और क्लिक करें ओके पर। अब आपके सामने स्क्रीन पर जो विंडो आएगी वो है नेटवर्क कनेक्शंस। इसमें आपको wifi नेटवर्क कनेक्शन आपको राइट क्लिक करना है उस पर और स्टेटस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको वायरलेस प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास विंडो जो आएगी उस पर दो टैब्स मिलेंगे आपको, कनेक्शन सिक्योरिटी। कनेक्शन सिक्योरिटी, आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। इस पर आपको network security key दिख जाएगा और उसको अनहाइड करने के लिए आपको शो करैक्टर्स पर क्लिक करना है और आपको आपके wifi का password दिख जाएगा जो कि सेव था आपके कंप्यूटर पे। तो ये था आपका पहला तरीका और इसे मैं ऑनलाइन तरीका भी कहूँगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको पहले चीज़ करके दिखाता हूँ, फिर आपको मैं बताऊँगा। देखिए, अभी मैं अपने wifi को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और फिर से हम वही प्रोसेस को दोहराते हैं और चेक करते हैं कि अब मैं अपने wifi के password को चेक कर पा रहा हूँ कि नहीं। अगेन मैं टास्क बार के लेफ्ट हैंड साइड पे स्टार्ट मेन्यू बटन पर राइट क्लिक करता हूँ, रन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ कमांड टाइप करता हूँ ncpa.cpl और ओके पे क्लिक करता हूँ। अब अगेन नेटवर्क कनेक्शंस में आपको अपने wifi कनेक्शन आप उसका स्टेटस देख पा रहे हैं कि not connected. इसका मतलब है कि अब मैं अपने wifi का password को नहीं चेक कर पाऊँगा क्योंकि मैं अभी डिस्कनेक्टेड हूँ, ऑनलाइन नहीं हूँ, इंटरनेट से कनेक्ट नहीं हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अगेन पहले इंटरनेट से कनेक्ट होना है। जब आप ऑनलाइन आ जाएंगे, इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएंगे, तभी आप अपने wifi को कनेक्शन पर राइट क्लिक करके स्टेटस पर जाकर वायरलेस प्रॉपर्टीज़ पर जाकर सिक्योरिटी टैब पर आप अपना wifi का password चेक कर पाएंगे।
तो ये था पहला तरीका जो कि बहुत आसान था। पर अगर इन केस आपका wifi नहीं चल रहा है और आपको आपके wifi का password नहीं मालूम है, उस केस में हम क्या करेंगे, उस केस में हम ऑफलाइन, जिसे मैं ऑफलाइन मोड भी कहूँगा, हम ऑफलाइन मोड में जाकर हम चेक कर पाएंगे इन केस अगर आपका इंटरनेट कनेक्ट नहीं है और आपको उस केस में password नहीं मालूम। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगेन टास्क बार में सर्च बार में आपको कमांड टाइप करना है CMD। Above command prompt पे आपको राइट क्लिक करना है, इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, क्लिक करें यस। अब आपको स्क्रीन पर कमांड प्रॉम्प्ट खुल चुका है। अब आपको यहाँ पर जो सबसे पहले कमांड टाइप करनी है वो है netsh space WLAN LAN space SHOW show space PROFILE profile। अब इस कमांड का जो पर्पस है हमारा वो ये है, अगर इन केस आपको आपके wifi नेटवर्क नेम नहीं मालूम है, आपको ये नहीं पता कि हमारे नेटवर्क का नेम क्या है और जिसे हम SSID भी कहते हैं, तो हमें ये पता लगाने के लिए ये जो कमांड है इसका यही पर्पस है। हमें इससे ये पता चलेगा कि हमारे जो SSID है, जो नेटवर्क का नेम है वो क्या है, हम किससे कनेक्टेड थे और अभी किससे कनेक्ट है। तो चलिए एंटर प्रेस करते हैं। यहाँ पर देखिए आप देख पाएंगे profile on interface wifi, group policy, profile read only none, user profiles, ये तीन प्रोफाइल्स जो कि इस कंप्यूटर में सेव्ड है। wifi नेटवर्क नेम जिसे हम SSID भी कहते हैं, ट्रोजन, कोमकास्ट और वीवो। मेरा जो नेटवर्क नेम है वो है ट्रोजन और मैं इससे कनेक्ट था और अभी भी कनेक्ट हूँ, और हमें इसी का ही password चेक करना है ऑफलाइन मोड में। इन केस अगर आपका नेटवर्क से आप लैपटॉप कनेक्ट नहीं है या आपका इंटरनेट कनेक्शन नहीं है और आपको कनेक्ट होना है पर आपको उसके लिए password नहीं मालूम है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले wifi कनेक्ट को हम डिस्कनेक्ट करते हैं। लेफ्ट क्लिक करना है आपको अपने wifi कनेक्शन पर और डिस्कनेक्ट कर देता हूँ मैं। अब हम चेक करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, अब आप डिस्कनेक्ट हो अपने इंटरनेट कनेक्शन से और अब आपने जो कमांड टाइप करनी है वो है अगेन net net space WLAN LAN space SHOW show space profile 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 space। अब आपको जो यहाँ पर क्या टाइप करना है, अब आपको SSID type करना है प्रोफाइल के बाद, प्रोफाइल स्पेस। जैसे कि मेरा नेटवर्क नेम जो SSID था वो टॉर्जन है, मैं इसका password जानना चाहता हूँ तो मैं अपने नेटवर्क का नेम लिखता हूँ PROGAN torsion. Again आपको लिखना है स्पेस, टाइप करना है स्पेस, फिर टाइप करें की KEY equal to clear, sorry clear. अब आप एंटर करते हैं यहाँ पर। अब आप चेक कर पाएंगे आपके wifi का password यहाँ पर देखिए, profile Trojan on interface WiFi applied all users. तो आपको अपने wifi का नेटवर्क ढूंढना है, SSID, उसका password. तो आपको उसका password मिल जाएगा, ये रहा सिक्योरिटी सेटिंग्स। सिक्योरिटी सेटिंग्स में आपको सिक्योरिटी कीज की कंटेंट में आपको ये आपका password show हो जाएगा। और इस टाइम आप डिस्कनेक्टेड हो इंटरनेट से, और आप अपना जो सेव्ड wifi का जो सेव्ड password है आप ऑफलाइन मोड में चेक कर पा रहे हैं। ऑनलाइन मोड में भी चेक कर पा सकते हैं आप, पर उस टाइम पे अगर इन केस आपके पास password नहीं है, वो इंटरनेट से कनेक्ट नहीं हो पा रहे, तो आप ये तरीका यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये कमांड्स जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप वहाँ से भी कॉपी करके इस पर सिंपल पेस्ट कर सकते हैं, आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए ये था पास, ये जो कमांड थी netsh space wlan space show space profile PROFILE space Trojan TROJAN space Trojan जो है आपका SSID है, उसके बाद space KEY key equals to clear CLEAR clear. अब आप इस कमांड में एक और पैरामीटर ऐड कर सकते हैं, वो है pipe sign space KEY sorry find STR space KEY, enter कर दें। देखिए अब आपको जो इस कमांड का रिजल्ट मिला है वो है रिसर्च सिक्योरिटी की प्रेजेंट, पर आपको शो नहीं हो पा रहा password. तो देखिए इसमें हमने कमांड में एक छोटा सा चेंज करना है। देखिए जो लास्ट के जो वर्ड्स है, लास्ट का जो वर्ड है इस कमांड का पूरा, वो है KEY, find STR space KEY। अब आपको क्या करना है, ये KEY जो है ये स्मॉल में है, आपको इस वर्ड का फर्स्ट लेटर जो है कैपिटल में रखना है KEY, और एंटर प्रेस करना है। देखिए तभी आप अपने wifi का password, अब आपका password आपको शो हो गया है। तो अगर आप जो अब डिटेल्स नहीं चाहते, आप नहीं चाहते कि 3 4 5 6 जो कि आपने ऊपर देखा, connectivity setting, security settings, cost setting, ये सब कुछ आप नहीं चाहते, आप सिंपल अपना password देखना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये सारा कमांड टाइप करना है और लास्ट में ये पैरामीटर ऐड करना है की इक्वल क्लियर के बाद स्पेस पाइप, इसे हम पाइप कहते हैं। ये आपको मिल जाएगा ऊपर एंटर के जस्ट ऊपर, एंटर की के ऊपर आपको इसे शिफ्ट प्रेस कर कर फिर ये पाइप साइन को प्रेस करना है, फिर स्पेस आपको टाइप करना है find STR, फिर स्पेस आपको ये याद रखना है स्मॉल लेटर नहीं टाइप करना, आपको टाइप करना है कैपिटल KEY। ये कमांड मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको दे दूंगा, वहाँ से कॉपी करें और यहाँ पर कंट्रोल V करेंगे, पेस्ट हो जाएगी ये सारी कमांड, और एंटर प्रेस करेंगे तो आपको सीधा ये password आपको शो हो जाएगा। ये जो पैरामीटर मैंने ऐड किया है पाइप find STR space की, इसका मतलब है कि हम चाहते हैं find की कंटेंट सिक्योरिटी की, मतलब कि हमें find करना है सिर्फ सिक्योरिटी की, तो ये आपका सिक्योरिटी की शो हो जाएगा। तो ये है आपकी कमांड, ऑफलाइन कमांड, जिससे कि आप अपने सेफ wifi नेटवर्क का password चेक कर सकते हैं। आपने तीन चीज़ें एक्चुअली में यहाँ पर आज वीडियो में देखा। फर्स्ट कि आपने ऑनलाइन मोड में कैसे password चेक करते हैं, और इन केस आपको password नहीं याद है, आप भूल चुके हैं और आपको ये भी नहीं पता है कि आपके नेटवर्क नेम क्या है और SSID क्या है, उस केस में भी मैंने आपको जो कमांड बताया था उसमें आपको सिर्फ इतना ही टाइप करना है, net ns net sh space wlan show profile। आप इतना ही कमांड टाइप करेंगे तो आपको आपके नेटवर्क का SSID पता लग जाएगा। जब एक बार आपको SSID पता लग गया, नेटवर्क नेम पता चल गया, तो आपको अगेन प्रोफाइल के बाद नेटवर्क नेम टाइप करना है, space key equals to clear space pipe space, ये पैरामीटर ऐड करना है find str space की, और एंटर प्रेस करेंगे, आपका जो password है वो शो हो जाएगा। तो ये था आज की वीडियो में दो सबसे आसान तरीका अपने wifi का password चेक करने का। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ भी share करें और Subscribe करें, और मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं कुछ भी अगर आप जानना चाहते हैं या किसी तरीके का डाउट है, एक अच्छा सा कमेंट करते हैं और Subscribe करते हैं। और अभी के लिए इतना ही, और मिलते हैं किसी और वीडियो में। चलिए, have a nice day and bye bye.
Subscribe कीजिए Tech Desk Vlogs channel को, बजाइए इस घंटे को ताकि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देख पाएँ।